Hello friends, welcome to my channel Sahu Science Classes. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज इसमें हम चैप्टर एट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं, जो कि हम मास्टरमाइंड में से करेंगे। और वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि इसमें से जो क्वेश्चंस आते हैं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और रेयरली वही क्वेश्चंस गिने चुने आते हैं। तो आइए इनको सॉल्व करते हैं। इसलिए सबसे पहले आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन क्या है कि वक्र y square is equals to four x y अक्ष एवं y is equals to three से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है, से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है। देखो ये दे रखा है, ऑप्शन दे रखे हैं उसने, है ना, दो, नौ बटे चार, नौ बटे तीन और नौ बटे दो, है ना। हम बेसिकली क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। 2022 में ये आ चुका है क्वेश्चन। तो कैसे इस क्वेश्चन को करना है, आइए मैं उसको आपको समझाता हूँ। क्वेश्चन में क्या बोला है, y square is equals to four x. आपको पता है y square is equals to, एक आपने आइडेंटिटी पढ़ रखी है, आप हल करेंगे जब तो आपने देखा है y square is equals to four a x होता है, है ना। ये परवलय की इक्वेशन होती है, तो इसका मतलब परवलय भी है, है ना। और y अक्ष एवं y, y is equals to three से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। तो देखो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले x और y axis बना लेनी है, है ना। x और y axis को ढंग से बना लेना है। ये बना लिया हमने x और y axis को, ठीक है। उसके बाद y square is equals to four x, इसका आपको डायग्राम पता होना चाहिए। तो इसका जो हमारा परवलय बनता है वो ऐसे करके, ऐसे करके जाता है, ऐसे करके, है ना। हमने ऐसे करके बना लिया। अब हमने देखा किस पर y अक्ष एवं y is equals to three से, तो y is equals to, तो x पर हमें देखना ही नहीं है, किस पर y is equals to three पर। तो देखो ये जीरो है, ये वन होगा, ये टू होगा और यहाँ कहीं थ्री होगा। तो हमने देखा y is equals to three हमारी रेखा ऐसे करके जाएगी, y is equals to three रेखा हमारी ऐसे करके जाएगी, ऐसे करके। तो हमने ऐसे करके ड्रॉ कर ली। अब उसने जब बोला y अक्ष एवं y is equals to three, तो ये क्या है, y अक्ष है और ये है x अक्ष। तो y अक्ष एवं y is equals to three से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल, या तो देखो उसने क्या बोला, y square is equals to four x, यानी कि ये परवल है, एवं y अक्ष, y अक्ष एवं y is equals to three, तो इनके द्वारा जो घिरा हुआ क्षेत्रफल क्या है वो क्या है, ये है, है ना। तो आप इसे पेंसिल से अच्छे से बनाएंगे तब तो शेड दे देंगे, ठीक है। तो इतने को आप कवर कर देंगे। तो हमें इतने का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। अब क्षेत्रफल ज्ञात कैसे करेंगे, तो आपने सबसे पहले लिख दिया कि वक्र y वक्र y square is equals to four x क्या है, एक परवलय है। जब ये परवलय है तो जिसके शीर्ष क्या होंगे, इसके शीर्ष जीरो कॉमा जीरो होंगे, और ओ एक्स, ये ओ एक्स जो है वो सममित अक्ष है। ओ एक्स देखा उसने, ये सममित अक्ष है, मतलब जितना जैसा ऊपर है वैसा ही नीचे है। अब हमने देखा वक्र y is equals to three तथा y अक्ष से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल, y is equals to three और वाई अक्ष से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल निकालना है। तो ये वाला पॉइंट मैंने मान लिया एम, है ना। अब ये y is equals to three है, तो ये वाले पॉइंट क्या हो गए, जीरो कॉमा थ्री हो गया। ये वाला पॉइंट क्या हो गया, जीरो कॉमा थ्री हो गया। तो ध्यान से देखो, आपको जो क्षेत्रफल निकालना है उसके लिए आपको क्या करना होता है, इंटीग्रेशन करना होता है। और एक बात याद रखो, अगर y अक्ष के उसमें माना है तो हम क्या करेंगे, x का इंटीग्रेशन करेंगे, और x अक्ष में माना होता है तो y का इंटीग्रेशन करते हैं। तो हमें क्या करना है, x का इंटीग्रेशन करना है। X और y, y अक्ष पे बोला है तो y के रेस्पेक्ट में करेंगे, ठीक है, क्लियर है मेरी बात। अब यहाँ पर लिमिट लगानी होती है, तो कहाँ से करेंगे, जीरो से करेंगे, जीरो से और कहाँ तक जाएंगे, थ्री तक जाएंगे। जीरो से कहाँ तक जाएंगे, थ्री तक जाएंगे। क्लियर है मेरी बात, जीरो से थ्री तक जाएंगे। उसके बाद में x की वैल्यू निकालो, x is equals to क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर अपॉन में फोर हो जाएगा। तो बस वाई स्क्वायर अपॉन में फोर इसको पुट कर दो, तो इंटीग्रेशन जीरो से थ्री वाई स्क्वायर अपॉन में फोर और डी वाई, ठीक है। अब वन अपॉन फोर बाहर आ गया, तो इंटीग्रेशन किसका होगा, वाई स्क्वायर का, क्या हो जाएगा, वाई क्यूब अपॉन में थ्री और जीरो से थ्री आ गई लिमिट, ठीक है, क्लियर है। अब वन अपॉन फोर बाहर आ गया, अब वाई क्यूब है, है ना, अब वाई क्यूब है तो जब हम रखेंगे थ्री रखेंगे सबसे पहले, तो थ्री क्यूब अपॉन में three minus zero cube upon में थ्री, ये वाला हो जाएगा कंडीशन। तो क्या हो जाएगा, वन अपॉन फोर बाहर हो जाएगा, उसके बाद में ऊपर हो जाएगा तीन से ये एक तीन कट जाएगा, स्क्वायर बचेगा तीन का, तो यानी कि तीन का स्क्वायर कितना हो गया, नौ हो गया। तो आंसर कितना आ गया, नौ बट्टे में चार और वर्ग इकाई, क्योंकि आपने क्या निकाला, क्षेत्रफल निकाला है, वर्ग इकाई, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। आइए ऐसा ही मोस्ट इंपॉर्टेंट सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, वक्र y is equals to x square एवं रेखा y is equals to four से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल, ये ज्ञात करना है हमें, है ना, इससे घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो आइए इसको समझते हैं। अब सबसे पहले आपको पता होना चाहिए, इसने y is equals to x square बोला है, तो ये एक्चुअल में है क्या, ये x square is equals to y है। ये क्या है, x square is equals to y है। तो ये y is equals to x square बोले तो ये क्या है, ये कैसा परवलय है, ये ऐसा परवलय होता है। ये आपको डायग्राम बना के दिखा देता हूँ, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए बस। देखो वो पीछे y is equals y square is equals to four x था, है ना, तो उसमें हमने x की तरफ बनाया था, और जब x square is equals to ये y की फॉर्म में होगा तो हम कहाँ बनाएंगे, y की तरफ बनाएंगे, है ना। तो इसका जो डायग्राम बनेगा तो इस, इसका परवलय ऐसे करके बनेगा, ऐसे करके, इसका परवलय ऐसे करके जाएगा, ठीक है, क्लियर है मेरी बात। तो हमने ये परवलय बना दिया, किसका, x square is equals to y समीकरण का, है ना। अब इसके बाद में उसने बोला y is equals to four से। अब y is equals to four कहाँ होगी भाई? देखो ये वन मान ली, ये टू हो गई, ये थ्री हो गई और यहाँ पे कहीं फोर आएगी। तो फोर हम four y is equals to four draw कर लेंगे यहाँ पर। तो y is equals to four भी हमने ड्रॉ कर ली, ठीक है। अब इससे घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल हमें पता करना है। तो हम हमेशा क्या करते हैं, हम हमेशा पहले एक साइड का निकाल लेते हैं। तो हमने पहले एक एरिया, इस एक एरिया को ड्रॉ कर लिया, पेंसिल से आप शेड कर लोगे। हमें तो भाई दोनों निकालने हैं एक्चुअल में, हमें ये पूरा एरिया निकालना है, यानी कि हमें ये वाला एरिया भी निकालना है, ये वाला भी एरिया निकालना है। तो हमने पहले से ड्रॉ करके दिखा दिया। ये क्या हो गई, जीरो से फोर हो गई, ठीक है। तो आपको पता चल गया लिमिट तो जीरो से फोर होने वाली है। देखा, लिमिट बहुत जल्दी पता चल जाएंगी आपको। अब आपने क्या है, इसको मान लिया ओ, इसको मान लिया ए, एन मान लिया इसको एन, और इसको मान लिया बी, इसको मान लो ए। तो ओ ए बी तो ये हो गया और ये ओ एन हो गया, ठीक है। और ये क्या होती है, जीरो कॉमा जीरो होती है। ये किसकी हो गई, y is equals to four की लाइन हो गई, है ना। तो आपको बेसिकली क्षेत्र ए ओ बी ए, इसका एरिया चाहिए, क्षेत्र ए ओ बी ए। आपको एरिया किसका चाहिए, हल जब आप लिखोगे तो आप किसका एरिया निकालोगे, क्षेत्र ए ओ बी ए, है ना, इसका क्षेत्रफल निकालोगे। तो देखिए अगर मैं इसका एरिया निकाल दूं इतने का, जब मैं इतने का एरिया निकाल दूं उसमें दो का मल्टीप्लाई कर दूं तो ये वाला भी पार्ट आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? भाई सोचो, इतने का एरिया निकाल दिया और ये इसकी सिमेट्री है, सममित है, यानी कि जी इतना है उतना ही ये है, तो हम इसका एरिया निकाल दें इतने पार्ट का, तो हम उसमें दो का मल्टीप्लाई कर देंगे तो वो दोनों हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं टू इंटू रेखांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल, टू इंटू रेखांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल। क्लियर है मेरी बात? बहुत ही ज़्यादा इजी तरीके से समझ लिया। अब क्या करना है, टू, अब इंटू रेखांकित क्षेत्र का क्षेत्रफल कैसे निकालें, इतने पार्ट का कैसे निकालें, कुछ नहीं करना, इंटीग्रेशन करना है जीरो से फोर, कितना है जीरो से फोर। अब क्योंकि वाई एक्स के अलोंग देख रहे हैं तो किसका किसका करेंगे, एक्स का करेंगे। क्या बताया मैंने, वाई एक्स के अलोंग कर रहे हैं तो डी वाई, वाई के रेस्पेक्ट में करेंगे और एक्स का करेंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, अब यहाँ पर एक्स is equals to क्या हो जाएगा, देखो भाई x square is equals to y है तो एक्स is equals to हो जाएगा अंडर रूट में वाई हो जाएगा। तो बस जीरो से फोर अंडर रूट वाई और डी वाई। क्लियर है मेरी बात? इसके बाद में क्या होगा, जीरो से फोर अंडर रूट वाई क्या होता है, अंडर रूट वाई होता है वाई की पावर वन बाई टू। क्या हो गया ये, वाई की पावर वन बाई टू। अब वाई की पावर वन बाई टू का इंटीग्रेशन करेंगे तो टू इंटू इंटीग्रेशन यहाँ पे डायरेक्ट कर देते हैं, वाई की power one by two plus one कितना हो जाएगा, थ्री बाई टू और अपॉन में थ्री बाई टू, यही तो होगा भाई। और यहाँ पर लिमिट लग जाएगी जीरो से फोर, तो ये क्या हो जाएगा टू और इंटू में भाई थ्री बाई टू है तो उल्टा होकर ये टू बाई थ्री हो जाएगा, बाहर आ गया, और y की पावर थ्री अपॉन में टू और लिमिट लग गई जीरो से फोर, ठीक है। क्लियर है मेरी बात? बहुत ही ज़्यादा ईजी है, कुछ नहीं है इसमें।
दो दूनी चार, चार बटे में तीन, और y की पावर थ्री बाई टू, तो चार रख देंगे y की जगह पे, एक बार आ जाएगा चार की पावर थ्री बाई टू और माइनस चार जीरो की पावर थ्री बाई टू, भाई जीरो की पावर कुछ भी हो जीरो होगा। तो हम कह सकते हैं इसको सॉल्व करेंगे तो फोर अपॉन थ्री, अब चार को क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर, तो टू का स्क्वायर इंटू में थ्री अपॉन में टू, टू से टू कैंसिल हो गया, है ना, हो गया कि नहीं हो गया। तो हमारा क्या बचा, दो की पावर तीन, दो की पावर तीन कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, तो आठ चौक बत्तीस और बट्टे में तीन वर्ग इकाई। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व कर लेना है, ठीक है। देखा कितना ज़्यादा ईजी था। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन दिखाता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो तो भाई एग्जाम में पक्का आने वाला है, क्यों, क्योंकि यही एग्जाम में लगातार 2010 से लेके आ रहा है, 2010 से लेके ये क्वेश्चन आ रहा है, तो इसको जरूर करना है आपको। देखो इसको ध्यान से देखो, वाई परवलय y square is equals to four x और उसके नाभिलंब से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। तो नाभिलंब से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल है 2010, 12, 16, 17, 19, 22, है ना, लगातार आया और एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी फटाफट से कर लेते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन है बच्चों, परवलय, उसने बोल दिया बाकायदा, परवलय y square is equals to four a x, ये आपको पता है किधर बनता है, है ना, और उसके नाभिलंब, है ना, नाभिलंब से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल, से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है, ठीक है। और 2010, 12, 16, 17, 19, 22 है ना, बहुत बार पता नहीं कितनी बार आ चुका है, तो फटाफट से इसको कर लेते हैं। सबसे पहले हम जब हल करेंगे तो लिखेंगे परवलय y square is equals to four a x का समीकरण। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि नाभिलंब जीवा का समीकरण क्या होता है, जो नाभिलंब होता है, नाभिलंब, अभी मैं आपको समझाऊंगा डायग्राम के थ्रू। नाभिलंब जीवा का समीकरण, नाभिलंब जीवा का समीकरण वो होता है x बराबर a, कितना होता है, x बराबर में a। तो ध्यान से समझो, यहाँ पर आपको एक्सिस बना लेनी है पहले, ये एक्सिस बना लिया आपने, और उसके बाद में वाई एक्सिस, एक्स एक्सिस बना लिया, वाई एक्सिस बना लो। अब वाई स्क्वायर is equals to क्या होता है, फोर एक्स, तो क्या करेंगे हम, तो ये y square is equals to हमने फोर एक्स बना लिया। अब x is equals to a कहाँ पे आएगा भाई, वाई is equals to इधर आता है, एक्स is equals to इधर आएगा, ठीक है। तो हमने मान लिया कि ये पॉइंट ए है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, x is equals to a हो जाएगा। क्या हो जाएगा, x is equals to ये ए हो जाएगा, x is equals to a. तो हमने उसने क्या बोला है, परवलय y square is equals to four a x और उसके नाभिलंब से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। तो कौन सा क्षेत्रफल हो जाएगा, ये वाला क्षेत्रफल पूरा, ये पूरा क्षेत्रफल हो जाएगा ये वाला, और प्लस में ये वाला भी। तो हम क्या करेंगे भाई, एक का निकाल लेंगे, दो का मल्टीप्लाई कर देंगे, यही काम है हमारा, है ना। इसका दो गुना होगा ये टोटल, टोटल क्या, टोटल निकालना है एरिया, इसका निकाल लो, उसका भाई डबल कर दो, ठीक है। क्लियर है मेरी बात। ये पॉइंट ओ मान लिया, ये पी मान लिया, ये एस मान लिया, इसकी इक्वेशन हो गई zero zero a, a comma zero, sorry इसके पॉइंट्स हो गए ए कॉमा जीरो, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। क्लियर है मेरी बात। इसके बाद में देखो, हमने ये देखा कि हमें जो क्षेत्र है वो P O, sorry P O इस पॉइंट को मान लिया क्यू, तो पी ओ क्यू पी ये पूरा एरिया फाइंड करना है हमें। हमें क्या करना है, पी ओ क्यू पी ये पूरा एरिया फाइंड करना है। तो जब ये पूरा एरिया फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम पी एस ओ पी इसको फाइंड कर लेंगे और इसका डबल कर देंगे। P S O P find कर लेंगे और इसका डबल कर देंगे, पूरा एरिया आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि क्या हो जाएगा ये, टू इंटू में रेखांकित क्षेत्रफल, टू इंटू में रेखांकित क्षेत्रफल। क्लियर है मेरी बात? तो कैसे करेंगे भाई, बहुत ईजी, लिमिट आपको दिख गई होगी, आपको यहाँ से जीरो कॉमा जीरो, जीरो से चलना है। आपने देखा कि ये क्या है, जीरो से चलना है, तो हम कह सकते हैं जीरो से अब चलेंगे ए तक जाएंगे, जीरो से चलेंगे ए तक जाएंगे। तो इंटीग्रेशन टू इंटू में इंटीग्रेशन जीरो से ए, पहली बात तो ये। दूसरी चीज हम क्या कर रहे हैं, एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं, यार वाई के रेस्पेक्ट में नहीं कर रहे हैं। एक्स एक्सिस से टच हो रही है, जब एक्स एक्सिस से टच हो रही है तो वाई का इंटीग्रेशन करेंगे, जब वाई का होता है तो एक्स से करते हैं, ठीक है। तो वाई का इंटीग्रेशन करेंगे तो वाई लिख दिया और डी एक्स, एक्स के रेस्पेक्ट में करेंगे। अब वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी भाई, तो वाई की वैल्यू देखो y square is equals to है फोर ए एक्स, तो वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी अंडर रूट फोर एक्स हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी। तो हम कह सकते हैं यहाँ पे टू इंटू में इंटीग्रेशन जीरो से ए अंडर रूट में फोर ए एक्स और डी एक्स, इसका इंटीग्रेशन करना है भाई, आराम से कर सकते हो आप इसका इंटीग्रेशन, तो, तो फटाफट से कर लेते हैं। टू इंटू में देखो अंडर रूट फोर है तो इसको टू लिख देंगे, है ना, और अंडर रूट में क्या हो जाएगा हमारा ए हो जाएगा, अंडर रूट में ए हो जाएगा। और इंटीग्रेशन किसका करना है, जीरो से ए अंडर रूट एक्स का, अंडर रूट एक्स को क्या लिखते हैं, एक्स की पावर वन बाई टू और डी एक्स, ठीक है। इसके बाद में दो दूनी चार अंडर रूट ए हो गया, एक्स की पावर वन बाई टू का करेंगे वही हो जाएगा एक्स की power two by three, x की power sorry three by two, three by two और अपॉन में two by three by two आएगा, उसको लिख सकते हैं डायरेक्ट टू अपॉन में थ्री, और यहाँ पे लिमिट लगा दो जीरो से ए। तो भाई डायरेक्ट समझ जाओ मेरी बात को कि यहाँ पर हम एक्स की जगह पे क्या लिखने वाले हैं, एक्स की जगह पे ए लिखने वाले हैं, एक्स की जगह पे क्या जाएगा, ए आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेते हैं, तो ये हो जाएगा four under root a into two upon three और इंटू एक्स की ए की पावर टू अपॉन थ्री और माइनस जीरो, ये हो जाएगा भाई। अब इसके बाद ध्यान से देखो कितना हो जाएगा, चार दूनी तो आठ हो गया, आठ बटे में तीन और अंडर रूट ए हो गया, और ये क्या हो जाएगा ए की पावर, ये थ्री बाई टू है सॉरी थ्री और अपॉन में टू। अब थ्री अपॉन में टू है तो इसको क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं ए अंडर रूट ए, क्योंकि ए की पावर वन और ए की पावर वन बाई टू, इसको ऐसे लिख सकते हैं। तो हम कह सकते हैं अंडर रूट ए और अंडर रूट ए कितना हो जाएगा, अंडर रूट ए और अंडर रूट ए ए हो जाएगा, और ए इंटू ए कितना हो जाएगा, एट ए स्क्वायर हो जाएगा। तो eight upon three a square वर्ग इकाई कितना हो गया, वर्ग इकाई। देखा, तो इस तरीके से इस वाले क्वेश्चन को भी हमने सॉल्व कर दिया, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ऐसा क्वेश्चन आपको देखने में जरूर मिलेगा। अब ये मत बोलना कि भैया सारे क्वेश्चंस को इंपॉर्टेंट बताते हो, लेकिन ये वाला जो क्वेश्चन बताने वाला हूँ ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको अपने एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा। क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन नेक्स्ट कि वक्र y is equals to cos x तथा x अक्ष के मध्य का क्षेत्रफल, के मध्य का क्षेत्रफल ज्ञात करो, ज्ञात करो जो x is equals to zero से x is equals to two pi के मध्य है, x is equals to zero से x is equals to two pi के मध्य है। तो चाहे साइन का आ जाए चाहे कॉस का आ जाए, आपको कैसे फाइंड करना है आपको ये पूरा देखना है, है ना। 2015 में आया, 2019 में आया, 15 में आया, 19 में आया, 20 में आया और 22 में भी आया है, ठीक है। तो फटा अब ये 23 में भी आएगा, ठीक है। तो कैसे इसका सॉल्व करना है आपको ध्यान से समझना है कि y is equals to cos x बोला है उसने। अब भाई cos x का डायग्राम कैसे बनेगा, तो ध्यान से समझ लो sin x और cos x के लिए, sin x और cos x के लिए जो डायग्राम बनाने हैं आपको वो ऐसे करके बनाने हैं। उसने बोला x is equals to zero से पहले टू पाई तक जाना है। तो हमने देखा कि हमारे पास जो cos x का डायग्राम बनता है वो ऐसे करके बनता है, है ना। आपको याद कर लेना है, समझ लेना है इसको फिलहाल तो, कि ये जीरो से स्टार्ट हुआ और यहाँ पर होता है टू पाई, यहाँ तक होता है टू पाई। तो हमें ये वाला एरिया निकालना है, प्लस ये वाला एरिया देना है और प्लस ये वाला भी एरिया देना है। तो हमें इतना ही देना है, जीरो से टू पाई तक ये वाला एरिया देना है पूरा। तो जीरो से टू पाई के मध्य में जो भी ये क्षेत्रफल है तो ये देना है। अब हमने देखा बीच में यहाँ पर क्या पड़ रहा है, यहाँ पर पाई बाई टू पड़ेगा बीच में, ठीक है। यहाँ पर क्या पड़ेगा हमारा, पाई बाई टू पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले ध्यान से समझिएगा हम इसे कैसे करेंगे। देखो इसे बांट लेते हैं पहले। देखो ये ऐसे बटा हुआ है, मतलब लाइक ये नहीं है, जैसे ये पाई बाई टू है और यहाँ पर ये थ्री पाई बाई टू है और फिर उसके बाद में टू पाई आ रहा है, है ना। तो जीरो से pi by two, pi by two से थ्री पाई बाई टू और थ्री पाई बाई टू से टू पाई, ऐसे करके करना है। क्या करना है, जीरो से pi by two, pi by two से थ्री पाई बाई टू और फिर थ्री पाई बाई टू से टू पाई। तो ये आपकी लिमिट की इंटीग्रेशन हो जाएंगी, मतलब इंटीग्रेशन की सॉरी लिमिट हो जाएंगी, उल्टा बोल दिया। तो देखो हमें क्या करना है अब, क्योंकि हम किस में कर रहे हैं, एक्स के रेस्पेक्ट में कर रहे हैं भैया, एक्स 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 एक्सिस से टच हो रहा है सब, देखो एक्स एक्सिस के अलोंग कर रहे हैं। तो क्या करेंगे हम, अभीष्ट क्षेत्रफल क्या हो जाएगा हमारा, देखो सबसे पहले जीरो से पाई बाई टू गए, कहाँ गए, जीरो से पाई बाई टू और कॉस एक्स का किया, ठीक है, प्लस इसके बाद पाई बाई टू से three pi by two, pi by two से थ्री पाई बाई टू किसका करेंगे, कॉस एक्स का करेंगे, क्योंकि चल तो कॉस एक्स ही रहा है हमारा, लेकिन ये कॉस एक्स कहाँ है, इधर है, नीचे की तरफ है, मतलब ये वाली एक्सिस का है नीचे की तरफ है, तो हम माइनस का कॉस एक्स लेंगे, ठीक है। इसके बाद में फिर प्लस का आ जाएगा, ऊपर चला गया, तो थ्री पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू से टू पाई और कॉस एक्स डी एक्स, ठीक है। इस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं आराम से। तो इधर देख लो भाई, कॉस एक्स का क्या होता है, साइन एक्स, साइन एक्स और लिमिट लग गई जीरो से पाई बाई टू, माइनस, यहाँ पे माइनस ये वाला आ गया। अब कॉस एक्स का क्या हो जाएगा, साइन एक्स, और लिमिट लग गई पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू और प्लस कॉस एक्स क्या हो जाएगा? साइन एक्स और लिमिट लग गई थ्री पाई बाई टू से टू पाई। तो ध्यान से रखिएगा लिमिट को, बहुत ईजी सॉल्व कर पाओगे आप। साइन एक्स है तो साइन एक्स की जगह जब रखेंगे लिमिट को तो sine pi by two minus sine zero, फिर माइनस, फिर ये वाले आ जाएगा sine three pi by two और minus sine pi by two, फिर क्या जाएगा प्लस, इसको रखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ये, इधर लिख देता हूँ जगह कम है, sine two pi, sorry sine two pi minus sine three pi by two, इस तरीके से रख सकते हैं लिमिट को, है ना, ये नहीं है sine three pi by two. अब देखो साइन पाई बाई टू कितना होता है, फटाफट से देखो ये क्या हो जाएगा, sine pi by two one होता है, वन माइनस जीरो हो जाएगा, वन हो जाएगा, ये वाला पार्ट कितना हो गया, वन हो गया। अब sine three pi by two कितना होता है, तो ध्यान से समझो, साइन जो थ्री पाई बाई टू होता है वो माइनस वन होता है, कितना होता है माइनस वन, और minus sine pi by two कितना है वन है, तो ये कितना हो जाएगा, देखो पीछे समझा देता हूँ एक बार और इसको पीछे लिख देता हूँ फिर आपको समझ में आ जाएगा दोबारा से, ध्यान से देखो, sine pi by two minus sine zero ये आया, फिर उसके बाद minus sine three pi by two minus sine pi by two आया, उसके बाद में plus sine two pi, sine two pi minus sine three pi by two आया। अब साइन पाई बाई टू कितना होता है वन माइनस जीरो, तो ये कितना हो जाएगा one minus zero minus sine three pi by two कितना होता है माइनस वन होता है, और ये माइनस ये भी वन हो गया, माइनस और ये वन हो गया, और उसके बाद में प्लस, और इसके बाद में हमने देखा कि ये क्या है, ये टू पाई कितना होता है जीरो, ये कितना होता है जीरो, और माइनस का थ्री पाई बाई टू कितना होता है, अभी देखा माइनस का वन तो प्लस का वन हो जाएगा। तो ध्यान से देखो कितना हो गया, वन माइनस जीरो वन और minus minus one minus one minus two तो प्लस का टू हो गया और प्लस में वन, तो आंसर कितना आ गया फोर आ गया, चार वर्ग इकाई। देखा इतने इजी तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया, ठीक है। तो बाकी के बचे हुए क्वेश्चंस, बाकी के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। चैनल पर बने रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा नए हैं तो। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। Good bye guys.